हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे makhane ki sabji. बहुत ही जल्दी से बन करके तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप नवरात्रि के व्रत में इस सब्जी को बना करके खा सकते हैं, मिनटों में बन करके तैयार हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करते हैं। makhane ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले हमें गैस पर एक कढ़ाई को चढ़ा देना है और दो चम्मच हमें यहाँ पर देसी घी डाल देना है। घी को अच्छे से गर्म कर लेना है। जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब हमें यहाँ पर ऐड करने हैं मखाने। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी मखाने लिए हैं और इसको हमें क्रिस्पी होने तक अच्छे से भून लेना है। जब तक भूनना है जब तक ये बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी हो जाते हैं। इनको भूनने में हमें यहाँ पर दो से तीन मिनट लगेगी और गैस की फ्लेम आपको यहाँ पर बिल्कुल लो कर देनी है। लो फ्लेम पर हमें यहाँ पर इनको फ्राई कर लेना है। नवरात्रि के व्रत में हमेशा हम आलू की सब्ज़ी या फिर लौकी की सब्ज़ी बना करके खाते हैं। अब की बार इस तरीके से आप मखाने की ये वाली सब्ज़ी बना करके खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होती है। सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो मखाने यहाँ पर हमारे अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। तो मखाने को इस तरह से हमें चेक कर लेना है। देखिए हाथों से अच्छे से ये क्रश हो रहा है, इसका मतलब है कि मखाने हमारे अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। तो बस गैस की फ्लेम ऑफ कर देनी है और इसको एक कटोरी में निकाल करके हमें रख लेना है। अब हमें यहाँ पर लेना है ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में बारीक कटे हुए हमें यहाँ पर टमाटर डाल देने हैं। तो मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, दो यहाँ पर लिए है हरी मिर्ची। मिर्ची आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। तो टमाटर को और हरी मिर्ची को बारीक पीस करके तैयार कर लिया है। वापस से हमें यहाँ पर कढ़ाई को चढ़ा देना है। तो वापस से हमें दो चम्मच देसी घी डाल देना है। इस सब्जी को हम घी में बना करके तैयार करेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर मूंगफली के तेल में भी सब्जी को बना करके तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, घी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है जीरा। आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर जीरा लिया है और जीरे को अच्छे से हमें भून लेना है। जब जीरा अच्छे से भुन जाएगा तब हमें बारीक पिसी हुई टमाटर की प्यूरी को डाल देना है और इसको अच्छे से हमें भून लेना है। फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो यहाँ पर दस से पंद्रह काजू भी डाल सकते हैं। जब हम यहाँ पर टमाटर को पीसेंगे उस टाइम आप यहाँ पर काजू भी पीस करके डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर नहीं डाले हैं और बस इस तरह से इसको अच्छे से चला देना है और मसाले यहाँ पर ऐड करेंगे। तो नमक हमने यहाँ पर डाला है एक चम्मच। नमक आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हमने डाला है धनिया पाउडर। तो बस ज़्यादा मसाले हमने यहाँ पर नहीं डाले हैं। अगर आप लोग व्रत में हल्दी खा लेते हैं तो आप यहाँ पर हल्दी भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर हल्दी नहीं डाली है। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है पानी। मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन गया था। भुनने के बाद हमें पानी ऐड कर देना है। एक कप मैंने यहाँ पर पानी डाला है और आप देख सकते हैं पानी बिल्कुल अच्छे से उबल चुका है, उबाल आ गया है। जब पानी में अच्छे से उबाल आ जाएगा उसके बाद हमें यहाँ पर मखाने डाल देने हैं। अब अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और इसको ढक करके रख देंगे तीन से चार मिनट के लिए। गैस की फ्लेम आपको यहाँ पर हाई कर देनी है। हाई फ्लेम पर हमें इसको पकाना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल अच्छे से हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार हो चुकी है, मखाने बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं और ग्रेवी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इतनी हमें यहाँ पर इसकी ग्रेवी रखनी है। तो गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और गर्मा गर्म हम यहाँ पर सर्व करेंगे मखाने की बहुत ही इंस्टेंट और टेस्टी सब्ज़ी। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना, इस नवरात्रि के व्रत में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। तो फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और अपना प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करें। और लास्ट में हमें यहाँ पर धनिया पत्ती से गार्निश कर देना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप जो भी चीज़ें व्रत में नहीं खाते हैं आप उसको यहाँ पर स्किप कर सकते हैं और जो आप खाते हैं वो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस नवरात्रि के व्रत आप ज़रूर से makhane ki sabji को ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।